Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे SIMPLIFICATION के क्वेश्चंस की। दोस्तों SIMPLIFICATION के कठिन प्रश्नों की बात करेंगे आज की वीडियो में, और ये कठिन प्रश्न आप दो से तीन सेकंड में सॉल्व कर देंगे, ऐसी ट्रिक हम बताएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपको दिया गया है root three plus root two, divide में दे रखा root three minus root two, संख्या वही है बस साइन आपको चेंज दिया गया है। Root three minus root two, root three plus root two. हमको जो ध्यान रखना है वो रखना है दोस्तों जो यहाँ पर साइन दिया गया है बीच वाला। देखिए इस क्वेश्चन को आप चेक कर लीजिए और इस क्वेश्चन को आप चेक कर लीजिए, दोनों ही क्वेश्चन आपको सेम लगेंगे। ठीक है दोस्तों, आपको दोनों ही क्वेश्चन जब आप चेक करेंगे दोनों ही क्वेश्चन क्या है, बिल्कुल सेम है, बस जो फर्क है वो ये है, यहाँ पर साइन दे रखा है आपको माइनस का और यहाँ पर साइन दे रखा है आपको प्लस का। ठीक है दोस्तों, तो प्लस का क्वेश्चन करने का तरीका अलग है, माइनस का क्वेश्चन करने का तरीका अलग है। सबसे पहले देख लेते हैं प्लस का साइन दे रखा हो तो क्या करना है। दोस्तों जब प्लस का साइन दिया गया है तो आपको क्या करना है, ये जो संख्या दे रखी है रूट थ्री और रूट टू को क्या कर देना है, प्लस कर देना है। ठीक है दोस्तों, रूट थ्री और रूट टू के क्या कर देना है, प्लस, मतलब कि तीन और दो को कर दीजिए प्लस, तीन प्लस दो कर दीजिए, क्या हो जाएगा आपका आंसर, पाँच हो जाएगा। यही क्या है दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको क्या दिया गया है, प्लस का साइन दिया गया है, तीन दिया गया है, दो दिया गया है, तीन और दो को प्लस कर दो, आपका आंसर आ गया। इसको करने में आपको दो से तीन सेकंड भी नहीं लगेंगे, आप देखकर ही उसका आंसर बता देंगे। लेकिन जब माइनस का साइन दिया गया है तो क्या करना है, माइनस के साइन के लिए ट्रिक थोड़ी अलग है, देख लीजिए। यहाँ दिया गया है रूट थ्री, तो रूट थ्री लिख लीजिए, रूट थ्री, ठीक है। मल्टीप्लाई करना है रूट टू से, मतलब यह है इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है माइनस वाले केस में। प्लस वाले केस में क्या करेंगे, तीन और दो को प्लस कर देंगे। माइनस वाले केस में क्या करेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है दोस्तों, और एक बात इसमें ध्यान रखना, दो का मल्टीप्लाई साथ में लेके चलना है। ठीक है दोस्तों, मतलब जो भी संख्या आपकी रहेगी उसमें दो का मल्टीप्लाई कर देना है और आपका आंसर आ जाएगा। देखिए रूट थ्री और रूट टू का आप मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका रूट तीन और दो छः, तीन दूनी छः होता है तो रूट सिक्स हो जाएगा, और मल्टीप्लाई में दो चल रहा है, ये दो यहाँ पर आ जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, माइनस वाले केस में क्या करना है, इन दोनों का आपको मल्टीप्लाई करना है और दो का भी मल्टीप्लाई करना है आपको साथ में। ये आपको हमेशा करना है, ऐसा नहीं है संख्या नहीं बदलेगी तो ही करेंगे। यहाँ संख्या और बदल दी जाएगी, यहाँ पाँच दे दिए जाए, यहाँ दो दे दिए जाए, यहाँ पाँच दे दिए जाए, यहाँ पे दो। ठीक है दोस्तों, लेकिन आपको बस इतना ध्यान रखना है, जब माइनस वाला केस रहेगा तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है और साथ में दो का मल्टीप्लाई करना है। प्लस वाला केस रहेगा तो क्या करना है, दोनों को प्लस कर दीजिए, तीन और दो को, बस आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं बचा होगा, सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं, दोनों क्वेश्चन सेम है, बस लिखने का तरीका अलग कर दिया गया है। एग्जामिनर क्या करता है, इस टाइप से क्वेश्चन दे देगा, कभी-कभी क्या करेगा ये तरीका बदल देगा, इस टाइप से क्वेश्चन दे देगा। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन दोनों एक ही है, मैं आपको बता दूं क्वेश्चन दोनों एक ही है, बस पैटर्न बदल देता है, ठीक है। तरीका दोनों का एक ही है और क्वेश्चन भी आपका एक ही है। सबसे पहले ये वाला समझते हैं, उसके बाद ये समझेंगे, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन दिया गया यदि x बराबर रूट थ्री प्लस वन डिवाइड में रूट थ्री माइनस वन दे रखा है, तो जो हमने पहले क्वेश्चन दिया था बिल्कुल उसी क्वेश्चन की तरह है ये भी, ठीक है। साइन किसका दे रखा है दोस्तों, प्लस का। पहली संख्या x हो गई, दूसरी संख्या y हो गई, साइन किसका दे रखा है, प्लस का। तो क्या करेंगे, पहले वाले क्वेश्चन में क्या किया था, दोनों को प्लस किया था, तीन और एक को क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे, मतलब थ्री प्लस वन कर देंगे, कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। और स्क्वायर दे रखा है तो क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे चार का। और जब हमेशा आपको क्या करना है इस क्वेश्चन में, माइनस का कर देना है दो। ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है आपको, हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, हमेशा माइनस दो करेंगे। तो चार का स्क्वायर होता है दोस्तों आपका सोलह, माइनस करेंगे दो तो आपका आंसर आएगा चौदह। यही क्या है दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, पहले वाले क्वेश्चन की तरह ही है, लेकिन इसमें देखिए क्या करेंगे, स्क्वायर दे दिया गया है, तो हमने क्या किया, दोनों को प्लस करके स्क्वायर कर दिया, माइनस दो करना है आपको हमेशा, ठीक है। चार का स्क्वायर सोलह होता है, माइनस कर देंगे दो, आपका आंसर आ जाएगा चौदह। ये क्वेश्चन है दोस्तों बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन बिल्कुल सेम है। साइन किसका दे रखा है, प्लस का। एक्स की वैल्यू ये दे दी गई है, मान लीजिए आपकी एक्स की वैल्यू ये वाली हो जाएगी, वाई की वैल्यू आपकी ये वाली हो जाएगी, साइन किसका रहेगा, प्लस का रहेगा। एक्स का स्क्वायर है, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर हो जाएगा। क्वेश्चन आपका इसी टाइप का हो जाएगा। तो क्या करेंगे, वही करेंगे जो नीचे वाले क्वेश्चन में किया है, ठीक है दोस्तों। प्लस कर दीजिए, तीन और दो कितना हो जाएगा, पाँच, मतलब थ्री प्लस टू कर देंगे कितना हो जाएगा, पाँच। स्क्वायर दे रखा है दोनों का, तो क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, और हमेशा माइनस दो करना है। जैसे माइनस दो इसमें क्या, हमेशा माइनस दो इसमें भी करना है। तो पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, माइनस का करेंगे दो, आंसर आ जाएगा आपका तेईस। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पहले मैंने आपको ये वाला समझाया, बाद में ये वाला। एक्स की वैल्यू ये हो गई, वाई की वैल्यू ये हो गई, ठीक है, ये स्क्वायर हो गया, बिल्कुल इसी टाइप का क्वेश्चन बन गया, x square plus y square, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है five plus one upon root five plus one upon root five plus five plus one upon root five minus five का मान क्या होगा। दोस्तों ये क्वेश्चन और नीचे वाला क्वेश्चन दोनों बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, कुछ भी अलग नहीं है, बस एग्जामिनर क्या करता है, बदल देता है, थोड़ा सा घुमा फिरा के दे देगा और स्टूडेंट उसी में कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा दोस्तों, देखिए आपको वन अपॉन रूट फाइव दे रखा है plus one upon root five plus five plus one upon root five, इस पूरे का मान क्या होता है, जीरो होता है। आपका आंसर क्या हो जाएगा, जो पाँच बचेगा वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये संख्या को आप इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, कैसे, दो प्लस इस रूट टू को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉइंट रूट टू लिख सकते हैं, प्लस हो जाएगा वन अपॉइंट, देखिए रूट टू है यहाँ पे, one upon two plus root two हो जाएगा, माइनस का वन अपॉइंट टू माइनस का रूट टू हो जाएगा। तो जिस फॉर्म में ये लिखा गया है अब ये भी उसी फॉर्म में हो गया। ठीक है दोस्तों, अब ये भी उसी फॉर्म में हो गया। तो देखिए इस पूरे का मान क्या हो जाएगा, जीरो, बचेगा क्या, दो बचेगा, यही या क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो ऐसा क्वेश्चन आपको दिया जाएगा एग्जाम में, तो आपको कुछ भी नहीं करना, जो ये वाली संख्या है उसी पर आप आंसर मार दीजिए, जो ये वाली संख्या है उसी पर आप आंसर मार दीजिए इस वाली पे। ठीक है, ये दो आंसर हो जाएगा, ये पांच आंसर हो जाएगा। आपको कोई भी कैलकुलेशन नहीं करनी, बस देख के आंसर मारना है, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन भी आप समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है root five minus root three बटे में दे रखा root five plus root three. यहाँ देखेंगे root five plus root three, root five minus root three. देखिए यहाँ पर चेक करेंगे, ऊपर माइनस है नीचे प्लस है। इस क्वेश्चन को चेक करेंगे, ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, तो दोनों क्वेश्चन आप देखेंगे बिल्कुल सेम है। जो फर्क आ रहा है वो आ रहा है दोस्तों साइन का, यहाँ ऊपर माइनस है और यहाँ पर ऊपर प्लस है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले इसे को सॉल्व करके देख लेते हैं, माइनस वाले को। देखिए करना क्या होगा आपको, पाँच का और तीन का करेंगे मल्टीप्लाई, मतलब five root five multiply by root three करना है। ठीक है दोस्तों, क्या जाएगा आपका, पाँच या पंद्रह, मतलब रूट में कितना आ जाएगा पंद्रह। यहाँ देखिए माइनस का साइन है तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, चार में से माइनस कर देना है इसको जो आया है रूट पंद्रह, यही क्या है दोस्तों आपका आंसर है। इन दोनों का मल्टीप्लाई करके जो आया है पंद्रह आया है, तो इसे चार में से माइनस करके लिखेंगे, आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए प्लस है, इन दोनों का कर दीजिए multiply, root five multiply by root three कर दीजिए, क्या आ जाएगा, रूट का पंद्रह आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्लस है तो क्या करेंगे, चार में प्लस करके लिखेंगे रूट पंद्रह, यही क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। जब माइनस में दिया जाएगा तो चार में से माइनस करके लिखेंगे, प्लस में दिया जाएगा ऊपर तो चार में प्लस करके लिखेंगे, हमेशा यह लिखना है दोस्तों। आपका ये कंसेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। दोस्तों यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।